आसा करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे मेरा नाम है प्रसांत और आप देख रहे हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल एक्जाम देज उम्मेद करता हूँ आपके तैयारी बहुत अच्छे चल रही होगे आप सब लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें सांते साथ बेल आइकन को भी जिरूर प्रिस करें ताकि जब बेमनेस्ट वीडियो अप्लोट करो तो उसके नोटिप केस नाप तक सबसे पहले पहुंच सकें दोस्तो यह वीडियो का पाइट निमबर वन है इसके बद पाँच वीडियो और आएंगी जिनकी मदद से आपके जनवरी 2020 से लेके दिसंबर 2020 तक के 800 कोशन कभर हो जाएंगे तो आज की इस वीडियो पे हम डिसकस करेंगे जनवरी 2020 से लेके मार्च 2020 के 160 सिलेक्टर कोशन जो आपके एक्जाम पर आ सकते हैं दोस्तो इस वीडियो पे जितने भी कोशन लेये हैं अभी तक जितने भी एक्जाम कंड़क्ट हुए हैं उन सब एक्जाम के लेवल को देखते हुए लेये हैं और पूरे पूरे चांस बनते हैं कि आपके एक्जाम पे इसी टाइप की कोशन पूछे जाएं कोश्चन नमर वन है इस कोश्चन पर पूच्छा है कि विस्व स्वास्थ संगठन ने कोरोना वाइरस को नए नाम दिया है आपको बताना है कि विस्व स्वास्थ संगठन जिसे क्या कह देते हैं डबलु एचो भी कह देते हैं तो आपको बताना है कि डबलु एचो ने कोरोन यह नाम किस ने दिया था यह और नें हुटते हैं यह और इसका मुख्याले कहा की है जेणेवा पे इसतीत है चली है पर चलते हैं Net Question है चार जन्वरी को निम्ल में से कौनसर दिवस मनाया जाता है तो बता है इस Question का इन्हों हिसetes अंध्यवक्तियों के लिए Braille L to की कोज यह जिसकी मदर से अंध्य वक्ति भी पढ़सकते हैं ठेक है चलिए Net Question को चलते हैं नेट कोश्चिन है इस कोश्चिन पर पूशे गए है कि खेलो इंडिया यूथ गेम के तीसरे संसकरण का योजन हाले में कहां पर किया गया था तो बताए इस question का right answer क्या रहेगा important question है और इसका right answer है खेलो इंडिया यूथ गेम के तीसरे संस्करण का योजन असम के गुहार्टी में किया गया था तो option number 20 का right answer है और यदि मैं आपसे पूंच लेता कि खेलो इंडिया यूट गेम के तीसरे संस्क्राइड में पहली स्थान पे कौन सा राज रहा तो उसका राइट अंसर क्या रहता? महाराष्ट रहता चलिए next question क्यों चलते है तो next question पे वही पूँचा है जो अभी मैंने आपसे पूँचा था इस question पे पूँचा गए है कि खेलो इंडिया यूट गेम 2020 में पदक तालका में कौन सा राज पहले इस्थान पे रहा है तो मैंने आपको अभी बताया था कौन सा राज रहा? महाराष्ट राज रहा है तो उसका राइट आंसर रहेगा चलिए next question क्यों चलते है नेट question है विस्व आर्थिक फोरम की पचासमी वार्सिक बैठक का योजन कहां पे किया गया था तो बताया इस question का राइट आंसर क्या हो सकता है तो इसका राइट आंसर रहेगा हाली में विस्व आर्थिक फोरम की पचास में वार्सिक बैठक कायोजन कहां पर किया गया था सोजाल लेंड के दाइवोस में किया गया था तो ओप्स नमर बेज का राइट आंसर हेगा यदि हम बात करते हैं विस्व आर्थिक फोरम की तो इसका मुख्याले कहां पेशते थे इसका मुख्याले भी जेनेवा पेशते थे और यदि हम बात करते हैं इसकी स्थापना कब हुई थे तो इसकी स्थापना हुई थे 1971 पे चलिए नेट कोशिन क्यों चलते हैं नेट कोश्चिन है इस कोश्चिन पर पूशा गए है कि प्रवार्सी भारती दिवस कम मनाया जाता है तो बताए इस कोश्चिन का राइट अंसर क्या होगा तो इसका राइट अंसर रहेगा प्रवार्सी भारती दिवस मनाया जाता है नौ जन्वदी को ठीक है ओप्स नमर बी इसका राइट अंसर रहेगा प्रवास्थी भारती यहां पर आया है तो प्रवास्थी भारती किसे कहते हैं तो ऐसे वक्ति जो बाहर से बाहर रहके यानि की वीडियों में रहके भारत के लिए सेवा का कारे करते हैं उनको कहा जाता है ठीक है तो उनकी याद पे हर साल नौ ज रिपोर्ट में भारत का कौन सा इस्थान रहा है तो आपको बताना है कि वैस्विक समाजिक बदलाव सूचका की रिपोर्ट में भारत का इस्थान कौन सा रहा तो इसका राइटान से रहेगा भारत का इस्थान रहा है छी अत्रमा ठीक है ओप्शन से इसका राइटान से रहे क्रिस्टल एवर्ड की सुहारति को प्रदान किया गया था तो बताए इस question का right answer क्या हो सकता है तो इसका right answer हेगा विर्श वार्टिक फोरम का crystal एवर्ड किसे दिया गया था देप का पादुकॉंड को दिया गया था option number D इसका right answer रहेगा next question है प्रतेक वर्ष 20 हिंदी दिवस मनाया जाता है तो बताए इस question का right answer क्या हो सकता है important question है और आप सब लोग जानते भी होंगे तो इसका right answer रहेगा प्रतेक वर्ष 10 जनवरी को 20 हिंदी दिवस मनाया जाता है ठीका यह दिमा बात करता कि राष्टी हिंदी दिवस मनाया जाता है 14 सितंबर को ठीक है कम मनाया जाता है राष्टी हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है लेकिन question पर क्या पूंचा है कि विस्व हिंदी दिवस कम मनाया जाता है यानि कि विस्व की बात वह है तो इसका right answer क्या रहेगा 10 जनवरी को विस्व हि नेट कोश्चिन है इस कोश्चिन पर पूशा गया है कि Greenpeace India ने भारत में प्रोडूसरेंड की एक रिपोर्ट जारी की इस रिपोर्ट की अमसार देश का सबसे कम प्रोडूसरेंड सहर कौन से है बताए इस कोश्चिन का राइट आंसर क्या होगा बहुत इंपोर्टेंड कोश देश का सबसे कम प्रोड और आंसर है यादि मैं यहां पर पूच लेता कि सबसे जादा प्रोडूसरेंड शखर कोश्चिन नेट कोशन क्यों चलते हैं नेट कोशिन है कौन सा देश यूरूपी संग यानिकि EU से बाहर हो गया है तो बताए इस कोश्चिन का राइट आंसर क क्या होगा तो इसका राहंवा सदान से रहेगा उदुरोपी संग से कौना रहार हो गया ब्रितन हो गया है ठीक है तो ऑपन्माव ₹ क्योज्ण क्यों चलती है एक बर्टमान वे यूरोपी संग तो ब्रbels राइट आंसर दहेगा चलिए नेट कोश्चन के और चलते हैं नेट कोश्चन है निम्न में से कौन सा यूरोपी संग का सदस से नहीं है तो आपको बताना है कि ऐसा कौन सा देश है जो यूरोपी संग का सदस से नहीं है तो आप सभी लोग जानते होंगे कि ब्रेटोन जो है ये रोपी संग से बाहर हो गया है और सुझे लेंट तो पहले से ये रोपी संग में नहीं था तो ओक्स नमर बी और सी इसका राइट आंसर रहेगा चलिए नेट कोश्चन क्यों चलते हैं जिसे कहते हैं अंतराष्टी शिक्छा दिवस ठेक है आप सबолод लोगे से नूट कर लेजेगा एक्जाम पर काफी बार पुंचाय गया है कि अंतराष्टी शिक्छा दिवस कम मनाया जाता हैं तो इसका राइट आंसर वे क्या रहेगा? 24 जन्वरी को अंतर राहटी सेक्षा दिवस मनाया जाता है. Net Question है, 81 में गर्टन दिवस कारक्रम में मुख अती थे, जायर मोसियस बोल्स नारो किस देश के राइट पती है? आपको बताना है कि जायर मोसिस बोल्स नारू किस देश के राष्ट पत्ती है ठीक है तो इसका राष्टान सदहेगा यह जो है तो ब्राजील के राष्ट पत्ती है ओप्स नमर 20 का राष्टान सदहेगा यह जो है तो 71 में गल्टन दिवस कारकरम के मुक्तित है ठीक है ओप्स प्रसम की जहांकी को सर्विसेट जहांकी का पुरुषकार दिया गया था। ओप्स नुम्बर ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेट कोशन है भारत ने इन में से किसके 100% हिस्सेदारी बेचने का नेड़ने लिया है। तो बताए इसकोशन का राइट आंसर क्या हो सकता है। तो इसका राइट आंसर रहेगा Air India. ठीक है? Air India Company का 100% हिस्सेदारी बेचने का नेड़ने लिया गया है। चलिए नेट कोशन की वाच चलते हैं। नेट कोशन है प्रेसिद्व वास्केट वॉल खिलाड़ी को प्रेंट किस देश से संबन देते हैं तो इसका राइट अंसर क्या रहेगा यह जो है तो अमेरिकर से संबन देते हैं और यह किस के लिए जाने जाते हैं वास्केट वॉल के लिए जाने जाते हैं ठीक है ओप्स न किया गया था यह पूरुषकार की छेत्र के लिए समंदित है तो बताया इस question का right answer क्या हो सकता है तो आप सब लोग एक से लोस एंजल पर किया गया था इतना आप सब लोग इसे नोट कर लेजेगा अब पूछागा है कि ग्रे में पुरुषकार किस से संबंदित है तो आपको बता दूँ ग्रे में पुरुषकार किस से संबंदित है संगीत से संबंदित है यदि में आप से पूचले तक कि ए में प और टोनी पुरुषकार का सम्बंद किस से होता है टेली विजन से होता है और टोनी पुरुषकार का सम्बंद किस से होता है लेकिन क्या पूछा है ग्रेमी पुरुषकार का सम्बंद किस से होता है तो इसका राइटन सदेगा ग्रेमी पुरुषकार का सम्बंद किस से होता है NAIDißї कोइटि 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 के संदर्व में सही कतन है तो आप सबही लोग जानते होंगे कि तामिन लाड़ू में मकर संक्रांती को पुंगल , यह भी सही है बिहार में मक्र संक्रांती को खिषडी कहा जाता है यह भी सही है और पंजाब और हरियाणव में मक्र संक्रांती को लोहडी कहा जाता है यह भी सही है तो उप्रोक्त सभी इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्सन में डी इसका राइट आंसर था चलिए नेहट कोश तो आप्स नमबर 20 का राइट आंसर रहेगा नेट कोशिन है चर्चा में रहा राय सीना डॉयलोग के संदर्व में सही कथन है तो बताए इस कोशिन का राइट आंसर क्या हो सकता है तो इसका राइट आंसर रहेगा आप्स नमबर D क्योंकि option number A भी सही है, B भी सही है, और option number C भी सही है, तो चलिने एक बार देख लिते हैं, राय सीने डॉयलक के बारे में, ठीक है, तो यहाँ पर बोला है कि चन्बरी 2020 में इसकी पांच में संसकर्ण का योजन नई दिल्ले में किया गया, यह भी सही है, ठीक है, राय सीने ड राय अंसर हेगा, चलिए next question के वो देखते हैं, next question है, K9 वजर होपिजर टोप टेंक के इनक आनवे यूनिट को सेना में सामिल किया गया, इसका निर्मार किसके द्वारा किया गया था, तो आपको बता दूँ, K9 वजर होपिजर टोप है एक तरिका, और इसका निर्मार किस राय आंसर हेगा, next question है, इस रोने हाले में G30 उपग्रह को किस रॉकेट की मदर से सवफलता पूर्वक लॉंच किया था, तो इसका राय आंसर क्या रहेगा, इस रोने हाले में G30 उपग्रह को किस रॉकेट की मदर से लॉंच किया था, एरियन 5 की मदर से लॉंच किया था, तो option number A इसका right answer देगा यदि में आपसे यहाँ पूछ ले दखें जैसे 30 का निर्माड किस ने किया था तो इसका निर्माड किया था इस रोन ने और इसे किस रोकर्ट की मतर्से लॉंच किया गया है इरियन फाइप किह मतर्से चलिए net question कि पूछ चल्ते है next question है 29 take question को चलते है net question है 39 Thinking सर्चोंति समान इन में से किसे दी लिए गया तो बताया इस कोछिन का right answer क्यों होगा तो इसका right answer रहेगा उन्थिस्वा सर्चोंति समान जो है तो वासुदे मोही को दो दिया गया और ये किस भाहसा के लिखक हैं? सिंधी भाहसा के लिखक हैं आप सब फोंगे इतने याद रख आठीएगा चलेए net question क्यों चलते हैं? net question है वासुदे मुही, अभी मैंने बतायी था इने 29 सरसुदे समान डिया गया और ये किस भाहसा के लिखक है- तो इसका right answer रहेगा, सिंदि वहांसा के लेखन है, तो option number 20 का right answer रहेगा, net question है, हाले में भारज ने परमाडु टाकट से less ballistic missile के फोर कर सफल परिक्षण किया, जिसकी मारग चमता है, तो इसकी मारग चमता कितनी है, 3500 किलोमेटर, तो option number 20 का राइट आंसर रहेगा ठीक है चलिए नेट कोशिन क्यों चलते हैं नेट कोशिन है आर्टेलिये में किस세요 उड्योग पती के आर्टेलिये किसे संबंद भढ़ाने के प्रयासों को लेकर order of artelia से समानित किया है तो बताए इस question का right answer क्या होगा important question है और इस question को मैंने आपके संद कई बार discuss किया है तो इसका right answer रहेगा किरण मजूमदार साको समानित किया गया है दोस्तियां पर order of artelia आया है यह जो है तो artelia का सरवोर्च पुरुजकार है चलिए नेट question क्यों चलते है नेट question है इस question पर पूचेगा है कि इन में से किस राज ने मुख मंति क्रेशक दुर्घटना कल्याण योजने की सुरुवात की है तो बताए इस question का right answer क्या होगा important question है और इसका right answer है का उत्तर प्रदेश राज की सरकार ने हाल ने मुख मंति क्रेशक दुर्घटना कल्याण योजने की सुरुवात की है option number 20 इसका right answer रहेगा next question है इसरों ने हाल है में अंत्रिक्ष यात्रियों के प्रेक्षण हेटू मानों अंत्रिक्ष उडान केंड़ की स्थापना करने की होशना की है तो बताए इस question का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा करना तक के चले केरेव पे इसकी होशना की गई है ठीक है option number A इसका right answer रहेगा I repeat इस रोने हाल में अंत्रिक्ष यात्रियों के प्रेक्षण हेटू अंत्रिक्ष उडान केंड़ की स्थापना करने की हुशना कहां पे की गई है तो इसका right answer रहेगा करना तक के चले केरे में की गई है option number A इसका right answer रहेगा चलिए net question क्यों चलते हैं net question है इस question पे पूशक है कि BCCI का पाली उम्वरीगार पुरुषकार हाले में किसी दिया गया तो बताए इस question का right answer क्या होगा तो इसका right answer रहेगा BCCI का पाली उम्वरीगार पुरुषकार जो है तो जस्प्रिट बुम्राई को दिया गया तो option number B इसका right answer रहेगा चलिए नेट कोईशन जो चलते हैं केन्सर का दौरा जारी हाली में स्वक्षितर test acquisition के रिपोर्ट में D.S. का सब से स्वक्षित — सहर है तो पता है इस कोईशन का राइट answer क्या खाएगा तो इसका राइट answer रहेगा indoor तो option 1921 नैट कोईशन है इस question में पूशागा है कि RBI द्वारजारी money app की system मन्दित है तो बताए इस question के right answer क्या रहेगा तो इसका right answer है डेश्टी बाधित लोगों के लिए हैं ठीक है ओप्स नमबर सी इसका right answer है दोस्तों यह पर money app आया है तुम आपको बता दू RBI ने हाल ही में money app की शुरुआत की है इस app की मदर से डेश्टी बाधित लोग नोटों के पहचान आसानी से कर सकेंगे इस app में एक्टरी का स्कैनर लगा रहता है जो नोटों के पहचान करके डेश्टी बाधित लोगों को बताता है ठीक है तो option number 6 का right answer रहेगा नेट कोश्चिन है इस कोश्चिन पर पूशेगा है कि Oxford University Press ने किस हिंदी सब्द को Oxford Hindi World 2019 से चुना है तो बता है इस question का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer हैगा Oxford University Press ने हिंदी सब्द संभिधान को Oxford Hindi World 2019 से चुना है तो option number 20 का right answer रहेगा चले नेट कोश्चिन के चलते हैं नेट कोश्चिन है सुर्खियों में रहे बोडो जन्याती का सम्बंद किस राज़े से है बता है इस question का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा बोडो जन्याती का सम्बंद जो है तो असम से है आप्स नमर सी इसका right answer रहेगा नेट कोश्चिन है इस question पर पूचा करे है कि किस राज़े सरकार ने राज़े के लिए तीन राध्यानियों के निर्माड की मनजोरी दी है तो बता है इस question का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा आंधपरदेश आंधपरदेश राज़े के सरकार ने राज़े के लिए तीन राध्यानियों के निर्माड की मनजोरी दी है तो आप्स नमर सी इसका right answer रहेगा चलिए नेट कोश्चिन क्यों चलती है नेट कोश्चिन है मदपरदेश सरकार ने लता मंगेश कर पुरुषकार 2018 के लिए किस भारती संगेतकार को चुना है तो बताए इस कोश्चिन का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा कुल्डीप सिंग को चुना है ठीक है ओप्स नमर 20 का right answer रहेगा और लता मंगेश कर पुरुषकार किसे संबन देत है संगेत के छेतर से संबन देत है चलिए नेट कोश्चिन क्यों चलते है नेट कोश्चिन है संगई सहयोग संगठन के अजूबों के सूचि में किस भारती इस मारक को सामिल किया गया तो बता है इस question का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा if that you of unity को सामिल किया गया option number 6 का right answer रहेगा next question है CRPF का नया महानी देशत इन में से किसे निक्ट किया गया है question पर पूशा है कि CRPF का नया महानी देशत इन में से किसे निक्ट किया गया है तो सबसे पहले आप सभी लोग बताएं, CRP आपका full farm क्या होता है, तो आप सभी लोग का जवाब रहेगा कि CRP आपका full farm होता है, Central Reserve Police Force, और इसका नया महानिदे सा कौन है, AP महस्वरी जी है, तो आप्स नमर सीज का राइट अंसर देगा, नेट कोश्चिन है, इस कोश्चिन पे पूछा गहा है कि, ग्रह मंत्री अमित साय ने कर्मी और धा नामक पुष्टक का बिमोचन किया, यह पुष्टक किस भारती राजनितक की जीवन पर अधारित है, बताएं, इस कोश्चिन का राइट अंसर क्या होगा, आप सभी लोग जानते होंगी कि, बरतमान में हमार ग्रह मंत्री कौन है, अमित साय जी है, इन्होंने कर्मी और धा नामक पुष्टक का बिमोचन किया, और यह पुष्टक किस राजनितक की जीवन पर अधारित है, तो इसका राइट अंसर रहेगा, नरेंड मूरी जी की जीवन पर अधारित है, और यह हमारे भारत की कौन है धानमनति है, नेट कोश्चन है, इस कोश्चन पर पूछा गया है कि, गोल्डन गलोब एवर्ड 2020 में बेस्ट मूशन पिचल ड्रॉमा का खिताब किस फिल्म को दिया गया, तो बताए इस कोश्चन का राइट अंसर क्या रहेगा, तो इसका राइट अंसर रहेगा, 1970 फिल्म को best motion पिछल ड्रामा का खिताब दिया गया तो option नमर ए इसका right answer रहेगा next question है गगन यान मिशन के लिए भारती वायू सीनक के कितने व्यक्तियों को रूस में प्रिसिक्षण के लिए चुना गया तो बताए इस question का right answer क्या रहेगा important question है और इसका right answer रहेगा चार व्यक्तियों को चुना गया तो option number 30 का right answer रहेगा next question है इस question पर पूछागा है कि आश्टेलियन ओपन 2020 में पूरुस एकल का खिताब किसने जीता तो बताए इस question का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा आश्टेलियन ओपन 2020 में पूरुस एकल का खिताब जीता है नुवाक जोकोविच तो option number 8 का right answer रहेगा चलिए next question क्यों चलते हैं next question है आश्टेलियन ओपन 2020 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है तो इसका right answer रहेगा सोपिया कैनिन ने जीता है next question है इस question पर पूछे गए कि निम्रे में से किसे IBM का नए चैर में न्युक्त किया गया है तो बताए इस question का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा IBM के नए चैर में न्युक्त ही हुए है अर्विंद कृस्णा तो option number 20 का right answer रहेगा और IBM का full farm क्या होता है IBM का full farm होता है international business machine चलिए next question क्यों चलते है next question है वर्स 2018 के लिए मर्द प्रिदे सरकार दोर्य दिये जाने वाला किस और कुमार सम्मान किसे प्रदान किया गया तो इसका right answer क्या रहेगा वाहिदा रहमान को प्रदान किया गया option number D इसका right answer रहेगा next question है इसका right answer रहेगा चालिसमा स्थान रहे 2019 में कौन सा इस्थान थे लेकिन चार पाइदन नीचे गिरके 2020 में भारत के कौन से इस्थान हो गया चालिसमा हो गया है इस question पर पूचे गया है कि इनमें से किस सहर को पांच फरबरी को युनस के द्वारा विश्च धरूहर इस्थल का प्रमालपर परदान किया गया तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा गुलाबी जहर जैपुर को परदान किया गया तो ओप्स नंबर देश का राइट आंसर रहेगा next question है डेफ एक्सपो 2020 के संदर में सही कथन है तो ओप्स नंबर वन में क्या है 2020 में डेफ एक्सपो का ग्यारमर संस्क्रान अविजित किया गया सही है डेफ एक्सपो 2020 का अविजन लखनोंपी किया गया ये भी सही है और इसके ठीम थे the emerging defensive manufacturing hop ये भी सही है यानि कि option number D इसका right answer रहेगा next question है इन में से कौन अंत्रिक्ष में सबसे लंबे समय तक रहने वाली महिला बनी है तो बताया इस question का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा क्रिष्टीना कोच इन्होंने 328 दिन अंत्रिक्ष में बिता कर यह रिकार्ड कायम किया है और इसके पहले यह रिकार्ड किसके नाम पे था पैगी बिर्टसन के नाम पे था ठीक है तो option number D इसका right answer रहेगा net question है किस राज ने मुखमन ती परिवार समरद्धी उजना लौच की है तो बताया इस question का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा हर्यांट राज के सरकार्डन ने हार्वे में मुखमन ती परिवार समरद्धी उजना लौच की है तो OPS NUMBER A ही ही का Right Answer रहेगा नहीं कोशन है जोकिन फॉनिक्स और ÓPS NUMBER A इसका Right Answer है और Oscar Award 2020 में Surfshate अभिनेत्री का पुरुषकार किसे दिया गया था? रहनी जल्वेगर को दिया गया था. आप्स नमर 20 का राइट आंसर हेगा. Next question है, इस question पर पूछे गए कि Oscar Award 2020 में Surfshate फिल्म का एवार्ड किसे दिया गया था? तो बता है, इस question का राइट आंसर क्या रहेगा? तो इसका राइट आंसर रहेगा, Parasite फिल्म को Surfshate फिल्म का एवार्ड दिया गया था. आप्स नमर 20 का राइट आंसर रहेगा. यदि मैं आपसे पूछों कि Oscar Award किसके द्वार्ड दिया जाता है? तो Oscar Award जो है तो अमेरिका की Academy of Motion, Picture, Arts and Sciences के द्वार्ड दिया जाता है. तो इतना आप सभले किसे नोट का लिजेगा? चलिए, Net question क्यों चलते हैं. Net question है, इस question पर पूछा है कि BAFTA Award 2020 में सर्फ्रेट फिल्म का एवर्ड किसे दिया गया? तो बता है इस question का राइट आंसर क्या रहेगा? तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? फिल्म पैरसाइट को सर्फ्रेट फिल्म का पूर्षकार दिया गया. यदि मैं आप से पूछू कि BAFTA को full farm क्या होता है? तो आपको जबाब क्या रहेगा? British Academy of Film and Television Arts. ठीक है? आप सब लोगे इतना नोट का लेजेगा. चलिए, next question क्यों चलते हैं? Next question है, Oscar Award 2020 में Best Documentary Film का वर्ड किसे दिया गया? तो Best Documentary Film कौन थे? American Factory. तो option number 8 का right answer देगा. I repeat, Oscar Award 2020 में Best Documentary Film का वर्ड किसे दि American Factory को दिया गया था. चलिए, next question क्यों चलते हैं? Next question है, Oscar Award 2020 में Best Animated Film का वर्ड किसे दिया गया? तो इसका right answer रहेगा. Toy Story 4 को दिया गया. option number 8 का right answer रहेगा. Next question है, इस question पर पूछा गया है कि हाली में भारत ने संयुक्ट सैन अभ्यास Ajay Warrior 2020 किस देश के साथ किया है? आपको पताना है कि संयुक्ट सैन अभ्यास Ajay Warrior किस देश के साथ भारत ने किया है? तो इसका right answer रहेगा. ब्रिटेन के साथ किया है. तो option number D इसका right answer रहेगा. यादि कहां पर question पर पूछ लेता कि Ajay Warrior संयुक्ट सैन अभ्यास भारत और किन देशों के मर्द होता है? तो इसका right answer रहेगा भारत वा ब्रिटेन के मर्द होता है. चलिए next question क्यों चलते है? आपको बताना है की विस्το अष्ल डिवस का मिना जाता है तो इसका right answer रहेगा तो इसका right answer रहेगा विश्टु रेडियो डिवस 2020 की थीम थे रेडियो एंड डाइवर्सिटी ठीक है, ओप्स नमबर 8 का राइट अंसर रहेगा नेट कोश्चन है, भारत का नया विट्ट सचिव हाले में किसे निवट किया गया है बताई इस कोश्चन का राइट अंसर केंसासिर प्रदेश से है, आपको बताना है कि यस भारती अवर्ड का समन किसे राजिस या फिर केंसासिर प्रदेश से है तो इसका राइट अंसर रहेगा उत्तर प्रदेश यस भारती अवर्ड जो है तो उत्तर बेश का सरवोच पुरुसकार है और इसके सुरुवात के हुई थे 1994 सी हुई थी ओप्स नुमर डी इसका राइट आंसर रहेगा नेट कोशन है 65 में फिल्म फेर एवार्ड 2020 की खुंश्टा की गए जिसमें सरुषेट अभिनेतक एवार्ड किसे दिया गया तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा रेड विल सिंग को दिया गया चलिए नेट कोशन के वो चलते है इस कोशन पर पूशा गया है कि 65 में फिल्म फेर एवार्ड में सरुषेट अभिनेतक एवार्ड किसे दिया गया तो इसका राइट आंसर रहेगा आलिया वट को दिया गया नेट कोशन है इस question पे पूशा है कि 65 में फिल्म फियर एवर्ड में सरवसेट फिल्म को आवर्ड किसे दिया गया तो कौन से फिल्म थे तो आप साभी लोग जानते होंगे कि गली वॉय को सरवसेट फिल्म को आवर्ड दिया गया ठीक है और इसके अविनेत्र कौन थे रडवीर कपूर थे और अविनेत्र कौन थे आलिया भटती जैसे मैंने उपर वाले question पे बता दिया है चलिए next question क्यों चलते हैं इस question पे पूंशा है कि नाडू नेडू यूजना किस राज सरकार ने लॉंच की है तो बता है इस question का राइट आं पूंचा गया है कि इन मिसी किसे गया है नप्स नमर 20 का राइट रहेगा याल मैं ढूंच मंत 여기까지 कौन है तो आप सभी लोग आंसर क्या रहेगा आप सभी लोग बता है यडि मैं यहां पर पूंच लेता है कि राम मंदित रेष्ट क्या धिक्ष कौन है तो इसका राइट अंसर रेता है नेत गुपाल दास ठेक है आप सभी लोग इतने याद रखिएगा चलिए नेट कोशिन क्यों है नेट कोशिन है ACI कुष्टे चैंपियंशिप 2020 का व्योजन कहां पर किया गया तो आप सभी लोग जानते होंगे कि ACI कुष्टे चैंपियंशिप 2018 से लेके 23 परवरी तक भारत की राजधान ने नई दिली पर योजित किया गया था ठीक है नेट कोशिन है इस कोशिन पर पूशे गए कि भारत की पहले INTERCITY ELECTRIC BERS सेवक किस राज में शुरू की गई बहुत important कोशिन है और एक जाम पर पूँचा विगया था तो इसका राइटान सर रहेगा महरःट राज में शुरू की गई और ये किन सहरों की मद्दध चलेगी कि मुंबाइख लेके पूर्ड तक चलेगे ठ्यक है चले नेक्ट को क्यों चेलते हैं कि मैंत कोर्षिन है इसको स्टोन पर पूंचा गए कि स्वल हैर्थ काड इसकी भारत सरकार में ने वर से शुरू की गयी थी तो इसका राइट आंसर क्या होगा स्वेल हेर्थ कार्ड इसके इम जो है तो भारत ने किस वर शुरुआत की थी उन्हाइस भरवरी 2015 को शुरुआत की थी तो कौन साब्शन सही रहेगा ऑप्शन में D इसका राइट आंसर है आज दी पेटे स्वेल ह नेट कोश्चन है राष्टी विज्ञान दिवस कम मनाया जाता है तो बताए इस कोश्चन का राइट आंसर क्या होगा तो इसका राइट आंसर रहेगा राष्टी विज्ञान दिवस दो 2020 की थीम क्या थी तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा विज्ञान में महिलाएं जो है तो राष्टी विज्ञान दिवस की थीम थी ओप्स नूमर एइस का राइट आनसर ही गा नेक्ट को आपको बताना है कि इसका राइट अंसर के रहेगा इंद्रण इद्धावास का समद्र गारत जो है तो भारत और ब्रितेंट के बीच में है ठीक है ओप्स नमर सी इसका राइट आंसर रहेगा इंपोर्टन कोश्चन है आप सब लोग से नोट का लेजएगा इसके पहले मैंने क्या बताए था अजे वारियर सभी रहता उसका राइट आंसर भी रहता भारत और यूग की बीच में है ठीक है चलिए नेट कोश्चन क् साधार पटल स्टेडियम काँ पे पे स्थित है तो आप सब लोग जांते होंगे कि मोटेरा इस्टेडियम जो के कहाँ पे समयासर डाइगा इहं द्वार पे इस्थित है चलिए नेट कोश्चन क्यों है नेट कोष़न है भारति क्रैसी अनुसंदान परस्था दौरा अंतर्राष्टी केलसंवेलन का यूज़न की अदर पे किया गया तो इसका राइट अंसर त्योचिरा पलकिया गया ओप्स नूम्बर एसका राइट अंसर रहेगा चलिए नेट कोशन को चलते हैं नेट कोशन है इन में से कौन से भारत का सबसे बड़ा वैपारिक साजिधारी बन गया है तो बताए इस कोशन का राइट अंसर क्या होगा तो इसका राइट अंसर रहेगा अमेरिका अमेरि में कांस ऑपन सत्रेंज टॉरनमेंट का खिताब जीता है तो बताई इस कोश्चन का रायट आंसर क्या रहेगा तो इसका रायट अन्सर रहेगा भंडारत खोजा गया है, तो बताए, इस question का right answer क्या होगा, तो इसका right answer हैगा, मांडिया, ठेका, कहाँ पर खोजा गया है, मांडिया पर यहाँ पर गलत लिख दिया गया है, तो इसका right answer क्या रहेगा, हाली में भारत के मांडिया इस्थान पर लीथियम का 14,100 तन का भंडारत खोजया गया है तो option number C इसका right answer हेगा CP हाप पर मांडिया लिखाए आप सुधा लिजेगा option number C इसका right answer हेगा चलिए net question क्यों चलती है net question है which you cancer device मनाय जाता है आपको बताना है कि which you cancer device का मनाय जाता है तो इसका right answer हेगा which you cancer device जो है तो 4 फरवरी को मनाय जाता है option number A इसका right answer हेगा दोस्तों आप सबी लोग comment box में लिखके बताएगे कि which you cancer device की theme क्या थी इसका अंसर आप हमें comment box में लिखके बताएगे चलिए net question क्यों चलते है net question है रानी रामपाल का समन्द है आपको बताना है कि खिलाडी रानी रामपाल का समन्द किस से है तो इसका right answer रहेगा रानी रामपाल का समन्द किस से है होकी से है यानि कि option number 6 का right answer रहेगा चलिए net question क्यों चलते है इन में से कौन सा फुट वालत एक हजार अंटा राष्टिया मैच खेले वाले दुनिया के एक मात खिलाडी है तो बताए इस question का right answer क्या होगा बहुत easy question है और इस question के लिए आपको 10 second के timing देता हूँ तो इसका right answer क्या होगा Cristiano Ronaldo तो option number 6 का right answer रहेगा Cristiano Ronaldo जो है तो एक हजार अंटा राष्टिया मैच खेलने वाले दुनिया के एक मात खिलाडी बनने है option number 6 का right answer रहेगा next question है इस question पर पूछा गया है कि अंडर 90 cricket विच्ट कब 2020 का खिताब कि स्टेब ने जीतता है तो बताए इस question का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा बंगलादेश ठीक है option number B इसका right answer रहेगा और final match किंटेमों के बीच में हुआ था final में जो है तो बंगलादेश और इंडिया के बीच में हुआ था ठीक है आप सब्सक्राइब यार रखिएगा चले next question क्यों चलती है next question है हाले में जियोलाजिकल सर्वे अफ इंडिया ने भारत के किसे स्थान पे 22806 टन स्वंड अइसक का भिंडारल का पता लगाया है तो बताया इस question का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा कौन से स्थान पे पता लगाया है आपको बताना है कि वाइड लेंग्वेज डाटा विस द्वारजारी रिपोर्ट के अनसार विस में तीन सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भासा है क्रम्ट सा है तो इसका right answer क्या रहेगा आपस नमबर A सबसे ज़्यादा कौन से भासा बोली जाती है दूसे नमबर पे मदारियन और तीसे नमबर पे हिंदी भासा बोली जाती है ठीक है तो आपस नमबर A इसका right answer रहेगा next question है अंतराष्टी मातरभां से दिवस का मनाया जाता है बहुत important question है और इस question को मैंने आपके साथ कई वर डिसकस किया हुआ है इसका right answer क्या रहेगा अंतराष्टी मातरभां से दिवस जोहतो 21 फरवरी को मनाया जाता है ओपस नमबर C इसका right answer रहेगा चलिए next question क्यों चलते हैं next question है computer organic Larry Tesla का निधन हो गया इन्होंने विक्षित किया था बहुत important question है बताए इस question का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा cut copy paste tool का निर्माड किया था ठीक है तो ओपस नमबर A इसका right answer रहेगा next question है इस question पर पूछा गया है कि हाले में खोजी गई cry speed or tropics greater thunberg निम्न में से किसकी एक नए प्रजाती का नाम है तो बताए इस question का right answer क्या होगा तो बहुत इजी है और इसका right answer रहेगा गोंगा की एक नए प्रजाती है जिसका नाम है क्या है cry speed or tropics greater thunberg ठीक है तो ओपस नमबर B इसका right answer रहेगा चलिए next question क्यों चलते है next question है भारसरका ने TV को 2025 तक खतम करने के लिए किस प्रोग्राम की सुरुआत की है तो बहुत इजी question है और आप सब लोग जानते भी होंगे तो इसका right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा TV हारे का देश जीत्ते का इस प्रोग्राम की सुरुआत की है तो ओपस नमबर B इसका right answer रहेगा चलिए next question क्यों चलती है next question है सरकार ने निर्विक योजना की सुरुआत की जिसका सम्मंद है तो निर्विक योजना का सम्मंद की से है निर्यात बढ़ाने से है तो ओपस नमबर D इसका right answer रहेगा next question है इस question पर पूछेगर है कि बज़ेट 2020 की स्थापना कहां पर की जाएगी बज़ेट 2020 की स्थापना जो है तो गुजिरात की गिप्ट इसका right answer रहेगा चलिए next question क्यों चलते है next question है भारे सरकार इन में से किस पूरा तात्विक स्थान को आइकोनिक स्थान में परिवातित नहीं करेगी तो बताई इस question का right answer की लीगा तो इसका right answer रहेगा द्वारका द्वारका का जो है तो भारत पूरा तात्विक स्थान को आइकोनिक इस्थान में परिवातित नहीं करेगी ठेक है option number D इसका right answer रहेगा यदि में हम बात करते हैं भारत सरकार कितने पूरतात्विक स्थान को आईकोनिक स्थान में परिवर्तित करेगी तो आपको बता दूँ भारत सरका जो है तो 5 पूरतात्विक स्थान को आईकोनिक स्थान में परिवर्तित करेगी जिन में से पहला नाम क्या अंसर है पहला नाम है राखी गड़ी का जो क और चौथर स्थान क्या रहेगा चौथर स्थान रहेगा सिवसागर तो असम पे इस्था आप सब लोगों से नोट कर लेजिएगा पांच में इस्थान क्या रहेगा तो अदेंट अधैंटीन चूर लूर ठीक है यह कहां था यह जो है तो तामिलाड司 न बाटित करेकई k Archos दोसर है Istenapur, 60 тыcal, 64го थे सिविफ़ागर 5 डंभाश भम स्रह रा में थे स्रहें फेस नूर य कहां परोडंग ंध्या बढ़ीह न पूर्प्र तो अ कहां से में जिसे भारा सरकार का आइकोनिक स्थान पर परिवर्थित करेगी ठीक है फिर से इस कोश्चन को रिपेट करते हैं इस कोश्चन पर पूश्या है कि भारा सरकार इन में से किस पूरतात्विक स्थान को आइकोनिक स्थान पर परिवर्थित नहीं करेगी यहां पर नहीं करने की बाता ही है तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा द्वार को ठीक है तो आप्स- no.d is का राइट आंसर है चलिए नेख्ट कोश्चन क्यों चलते है नेख्ट कोश्चन है भारत सरकार जंजाती संगराले की स्थापना किस स्थान पर करेगी तो बताए इस question का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer है भारत सरकार जो है तो जन जाते संग्राले की स्थापना किस स्थान पर करेगी रांची पर करेगी बताए इस question का right answer क्या होगा तो इसका right answer रहेगा भारत सरकार जो है तो संग्राले की स्थापना कहां पर करेगी लोठल पर करेगी option number 6 का right answer रहेगा चलिए इनाइट question क्यों चलते हैं बहुत important question आप सब्सक्राइब करेगी इस question पर पूंचा है कि भारत सरकार को GST से कितने प्रेसेंट की आयपराप्त होती है बहुत ही easy question है और exam पर पूंचा भी जाता है तो इसका right answer रहेगा भारत सरकार को GST से कितने प्र भारत में कबसे किये गई चलिए नेट question को चलते हैं नेट question है भारत सरकार ने बजट के दौरान किस टेक्स को पूरी तरह से खतम कर दिया है तो ऑप्स नमर सी इसका right answer रहेगा चलिए नेट question क्यों चलते हैं नेट कोश्चन है बजट के दोरान भारासरकार ने किस सरकारे बैंक से अपनी पूरी हिस्थारी खतम करने की घुष्टा की है तो इसका राइट अंसर क्या रहेगा IDBI बैंक से अपनी पूरी हिस्थारी खतम करने की घुष्टा की है तो आप्स नमबर B इसका राइट आंसर हेगा चलिए नेट कोश्चन क्यों चलते हैं नेट कोश्चन है इस कोश्चन पर पूशेगा है कि भारा सरकार ने डारेक्ट टेक्स पेर से जोड़े विवादों से निपटने के लिए किसी यूजना के सुरुआत की है तो बता है इस कोश्चन के राइट आंसर क्या होगा तो इसका राइट आंसर हेगा भारा सरकार ने डारेक्ट टेक्स पेर से जोड़े विपार्नों से निपटने के लिए विवाद में विश्वास योजना के सुरुआत की है ओप्स नुमर ए इसका राइट आंसर हेगा दोस्तो यदि यह वीडियो आपको पसंदा रही है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कर दें ताकि मुझे मुझे मोटिविशन मिल सके और मैं आपके लिए ऐसी वीडियो प्रवाइट करा सकूँ दोस्तो यह वीडियो मैंने आपके लिए काफी महना से बनाई है इसलिए आप सब लोग से छोटी से क्वेस्ट है आप सब लोग इस चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों पसा जादा से एर किजिए ताकि उनके पर प्रेशन में मिल सके और आप सभी मिलकी अच्छी इसको ग्यान कर सके चलिए नेफ्ट कोश्चिन के उचलते है नेफ्ट कोश्चिन है इस कोश्चिन पर पूछागा है कि सरकार की द्वारा वेकल्पिक टॉट पर नए इनकम टेक्स लॉप के संदर में कौन सकतन गलत है तो बताए इस कोश्चिन का राइट आंसर क्या होगा तो ओप्स नमर वन पर लिखाए कि पांच लाग से लेकि साड़े साथ लाग तक सालाना दस परसेंट टेक्स लगेगा ये भी सही है साड़े सास लाग से लेकि 10 लाग तक सालाना पंदर परसेंट टेक्स लगेगा ये भी सही है और यहाँ पर option नमर डीप क्या वूल है साड़े बारा लाग से उपर की income पर 30% के टेक्स लगेगा जो की ये गलत है यहाँ पर कितना होना चाहिए था 25% होना चाहिए था ठीक है तो option number 10 का right answer रहेगा I repeat option number 10 का right answer रहाँ चलिए next question क्यों चलते है इस question पर पूशा गहे कि वर्स 2021 कीस में canary budget में रक्षा वजट रखा गया है आपको बताना है कि वर्स 2021 की canary budget में रक्षा वजट कितना रखा गया तो बताए इस question का right answer क्या होगा तो इसका right answer हेगा 3 दिसमलोग 3 साथ लाग करोड ठीक है तो option number 20 का right answer हेगा चलिए next question चलते है next question है अंतराष्टी महिला दिवस मनाय जाता है बताए इस question का right answer क्या होगा तो इसका right answer हेगा अंतराष्टी महिला दिवस जो हमेशा 8 मार्च को मनाया जाता है Next question है इस question पर पूछा गया है कि अंतराष्टी महिला दिवस 2020 की theme क्या थी बहुत important question है और आने वाले एक्जम पर पूछा भी जा सकता है तो इसका right answer क्या रहेगा अंतराष्टी महिला दिवस 2020 की theme थी आयम जनरेशन एक्वेल्टी डिलाइजिंग हुमेन राइट्स ठीक है तो option number A इसका right answer रहेगा यदि मापसे पूछ लिए तक कि पहला अंतराष्टी महिला दिवस कब मनाया गया तो इसका right answer क्या रहता पहला अंतराष्टी महिला दिवस 2019 पे मनाया गया कहां पे मनाया गया था निवे आर्क पे तब से लिए कि अभी तक हमेशा 8 मार्च को महिला दिवस मनाया जाता है ठीक है चलिए next question क्यों चलती है next question है इस question पे पूछा गया है कि हाली में प्रकासित अडवेंचर आप देवर डेविल डेमोक्रेट किस पूर्मुख मन्तर से सम्मन्दित है तो बताए इस question का right answer क्या होगा बहुत important question है और इसका right answer हीगा हाली में प्रकासित पुस्तक अडवेंचर आप देवर डेविल से डेमोक्रेट किस पूर्मुख मन्तर सम्मन्दित है उरिशा के पूर्मुख मन्तरी बीजू पतनायक से सम्मन्दित है बीजू पतनायक जो है तो नविन पतनायक के पिताजी है और नविन पतनायक कौन है परतमान में उरिशा के मुख मन्तरी है चलिए next question क्यों चलते हैं तो बताआач इस question का right answer क्या हुगा तो इसका right answer हीगा हाली में मिजोरों ने चापचब कूट त्योहार का मनाया जाता है वसंदिरितु के स्वागत की समय चापचर कूट त्योहार मनाया जाता है और यह जो तो यहार हमीजोरम का एक लोग परी तेवार है चलिए नेट कोशन क्यों चलते हैं देज में प्रिथम खेलो इंडिया इनवर्सिटी गेम्स 2020 का योजन कहां पे किया गया इंपोर्टेंट कोशन है और इस कोशन को मैंने आपके संद कई वर्डिसकस किया हुआ है तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा खेलो इंडिया इनवर्सिटी गेम्स 2020 का योजन जोहत्यो उड़ी से की राजधानी भूमने स्वर्पिया योजित किया गया तो ऑप्स नमर ए इसका राइट आंसर रहेगा चलिए नेट कोशन के और चलती है हाली में किस हवाई अड़ी का नाम बदलकर चात्रपति संभाज इमहराज हवाई अड़ा कर दिये गया तो बताए इस कोशन का राइट आंसर क्या हुगा तो इसका राइट आंसर रहेगा और अंगावार एयरपूट का नाम बदलकर चात्रपति संभाज इमहराज हवाई अड़ा कर दिये गया है ओप्स नमर ए इसका राइट आंसर रहेगा नेट कोशन है खेलो इंडिया इन्वरसिटी गेंज 2020 में कौन से इन्वरसिटी पहले इस्थान पे रहेगा तो बताए इस कोशन का राइट आंसर क्या होगा अभी मैंने बताए था कि खेलो इंडिया इन्वरसिटी गेंज 2020 का योजन कहां पे हुआ था वो उड़ी से कि राड़ा ने भूमने सौर पे हुआ था तो खेलो इंडिया इन्वर्सिटी गेम्स 2020 में कौन से इन्वर्सिटी पहले इस्थान पे रही है पंजाव इन्वर्सिटी जो है तो पहले इस्थान पे रही है चलिए नेस्ट कोशिन क्यों चलते हैं इस question पे पूछा गहा है कि इनमें से किस public sector bank ने average monthly balance याने कि ABM को समाप्त कर दिया है most important question है और इसका right answer क्या रहेगा SBI bank ने याने कि State Bank of India ने ABM याने कि average monthly balance को समाप्त कर दिया है चलिए next question क्यों चलते हैं इस question पे पूछा गहे कि इनमें से कि सदाजी या केरल सासी प्रदेश ने I am also digital नामा कारक्रम शुरू किया है तो बताए इस question का right answer क्या हो सकता है तो इसका right answer है केरल केरल ने I am also digital नामा कारक्रम शुरू किया है चलिए next question को चलते हैं इस question पर पूछा गहा है कि, हाली में भारत के दस में, मुख सूचना आयुक्त कीसे निक्ट किया गया है? बताइज इस question का right answer क्या रहेगा? तो इसका right answer है गा. हाली में भारत के दस में, मुख सूचना आयुक्त किया गया है, बेमल जुलका को. तो option number T, और इसका राइट आन्सर हैगा Day question है मुख्ष सूचन पर पूँछा कहें की मुख्ष सूचने आयुक्ट की नियुक्ति किसके के द्वारा की जाती है important question है और इसका राइट आट आंसर हीगा मुख्ष सूचनेन आयुक्ट כי ठेक है चमोली टेवी जैन पुरुसकार जोहतों किश हित के लिए दे जाता है पार्टर कारिता के लिए दिया जाता है ओप्स नमर्डी इसका राइट आंसर दहेगा नेस्ट कोश्चन है इस कोश्चन पर पूँचागा है कि हाली में प्रकासित दोस्थ तक इनसे भी सेबल इट बत्रीट फिर टू मनुहर परिकर के लिएकर कौन है बताए इस question का right answer क्या होगा तो इसका right answer रहेगा तरुन बिजे option number Ds का right answer रहेगा इंपोर्टन question है आप सब लोग इसे नोट कर लिजेगा चले इनाट question को चलती है इस question में पूछेगा है कि हाले में किस राज्य ने SCST करमचारियों के लिए पदोननती में अरक्षण को समाप्त कर दिया है बताए इस question का right answer क्या होगा बहुत important question है और इसका right answer रहेगा उट्रखंड राज्य तो option number Ds का right answer रहेगा चले इनाट question क्यों चलती है हाले में जारी वाइड happiness report 2020 में भारत को किस इस्थान पर मिला है आपको बताना है कि हाले में जारी वाइड happiness report 2020 में भारत को कौन सा इस्थान मिला है बताए इस question का right answer क्या होगा तो इसका right answer रहेगा 156 देशों में भारत को कौन सा इस्थान मिला है 156 देशों में भारत को 144 इस्थान मिला है वर्स 2020 की रिपोर्ट के अंसार और 2019 में कौन सा इस्थान मिला था वर्स 2019 में भारत को 140 इस्थान मिला था तो 4 पाइदा नीचे गिर के 144 इस्थान पे भारत आ चुका है ठेक है एक बार फिर से इस question को repeat करते हैं हाली में जादी White Happiness Report 2020 में भारत को कौन सा इस्थान मिला है 144 में इस्थान मिला है तो Ox No.3 का right answer रहेगा चलिए next question को चलते हैं इस question पर पूशेगा है कि White Happiness Report 2020 की अनुसार 200 का सबसे खुशाल देश कौन सा है तो इसका right answer क्या रहेगा फिनलेंड फिनलेंड जो है तो 20 का सबसे खुशाल देश है Ox No.8 का right answer रहेगा next question है Corona virus के संक्रित मामलों के लिए भारती चिकित्सा अनसंधान परिशत द्वारा एक गठी task force द्वारा किस दवाकी से फारिश की गई यहां पर क्या है भारती चिकित्सा अनसंधान परिशत ठेकर जैसे क्या कहते हैं ICMRV कहते हैं इसके द्वारा किस दवाकी से फारिश की गई तो आप सभी लोग जानते होंगे कि हाइड्राक्सिक लोरोकेन की सिफारिश की गई Ox No.20 का right answer रहेगा चलिए nat question की चलते है नat question है Hydroxy Kloro-kin हाल्म चर्चा में रहेš इस दवाको प्यूप किस विमारी के लिए किया जाता है तो बहुत इंपॉर्टन न कोश्चन है और आप सभी लोग जानते होंगे इस दवाको किस के लिए किया जाता है malaria rug के ilágy के लिए किया जाता है तो Oxnummer Six का right answer रहा नेश्ट कोश्चन है बिश्व में हाइड्राक्षी क्लोरोकिन धवक का सबसे बड़क उटपादन देश कौन से है तो इसका right answer रहेगा भारत भारत में हाइड्राक्षी क्लोरोकिन का 70% उटपादन होता है तेका 70% से भी जादा उत्वादन होता है तो पहले स्थान पे कौन है भारत है चलिए नेस्ट कोश्चन क्यों चलती है इस कोश्चन पे पूछे गए कि विस्ट टीवी दिवस कम मनाया जाता है बताए इस कोश्चन का राइट अंसर क्या होगा बहुत इंपॉर्टन कोश्चन है और इसका राइट आंसर हैज़ा विस्ट टीवी दिवस जुह तो 24 मर्च को मनाया जाता है ऑप्स मः सी इसका राइट आंसर हैगा चलिए नेस्ट कोश्चन कोश्चन लोचलती है विस्ट टीवी दिवस 2020 की ठीम क्या थी बताए इस question का right answer क्या होगा तो इसका right answer हैगा विस्व टीविस्ट विवास 2020 की theme थी It's time यानि कि Ox No.8 का right answer हैगा Next question है अंतराष्टी ओलम्पिक समीती ने 24 जुलाई से 9 अगस्त 2020 के बीच होने वाले ओलम्पिक खेलों को एक साल तक के लिए इस्तियत कर दिया ये खेल कहां पर होने वाले थे तो बताए इस question का right answer क्या होगा तो आप सब लोग जानते होंगे कि अंतराष्टी ओलम्पिक गौंप जो है तो टोक्यो यानि कि जापान पर होने वाले थे तो उप्स No.8 का right answer हैगा नेट कोशिन है जे ट्वंटी अपात का लिंग वर्चुवल सिखर सम्मेलन की अधिक्ष तक किस देश के दोरा की गई तो इसका right answer रहेगा साउडी अरब के दोरा की गई ओप्स No.8 का right answer रहेगा नेट कोशिन है तो बताएं इस कोशिन का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा एक डिसम्मलो साथ लाग करोर ओप्स No.8 का right answer रहेगा नेट कोशिन है हर साल भारत में सही दिवस मनाया जाता है तो आप सभी लोग बताएं सही दिवस कम मनाया जाता है हर साल 23 मार्च को मनाया जाता है क्यों मनाया जाता है भागस्तिक, राजगुरु और सुकुद्यों को इसी दिवस फांसी दी गई थी तब से भारत में 23 मार्च को सही दिवस मनाया जाता है चलिए नेट कोशिन को चलते है नेट कोशिन है इस question दे पूछे गया है कि native fury, sand, abhyaas का सबन्द किन दो देजों के मद्ध है तो बताए इस question का right answer क्या होगा तो इसका right answer हीगा native fury, sand, abhyaas का सबन्द जो है तो अमेरिका और सहीं कुछ अमीरात के मद्ध है और अमस्ती इसका right answer हीगा next question है हाली की दिनों में चर्चे रही mac 426 फसल किसे सम्दित है तो इसका right answer क्या रहेगा गयहूं से सम्दित है आप सब्सक्राइब लोगे से note कर लेजीगा important question है एक्जाम पर आया हुँ हो भी था तो इसका right answer क्या रहेगा mac 426 फसल किसे सम्दित है गयहूं से सम्दित है चलिए next question को चलते है उर्जे की बचत कर धर्टी को सुरक्षित करने की उड़ेश से हर साल किस दिन अर्थोर मनाया जाता है बताए इस question का right answer क्या होगा तो इसका right answer हैगा उर्जे की बचत को कम कर धर्टी को सुरक्षित करने की उड़ेश से हर साल मार्च की अंतिम सनिवार को अर्थोर मनाया जाता है तो box number B इसका right answer हैगा next question है इस question पे पूशेगा है कि why consumer rights day यानि कि 20 उभोकता संदक्षन डिवस कम मनाया जाता है तो इसका right answer क्या रहेगा 20 उभोकता संदक्षन डिवस जो है तो 15 मार्च को मनाया जाता है यदि मैं पूश लेते कि रष्टी उभोकता संदक्षन डिवस कम मनाया जाता है तो बताए इसका right answer क्या होगा तो चाहवेई दिसंबर को मनाया जाता है 15 मार्च को मनाया जाता है ओप्स नंबर 20 का राइट अंसर रहेगा चलिए नेट कोश्चन क्यों चलते हैं नेट कोश्चन है वर्स 2020 में ITTF चैलेंज प्लेस ओमान ओपन ट्रॉफिक का खिताब किस भारती टेबल टेनिस खिलाडी में जीतता है तो बताए इस question का right answer क्या होगा तो इसका right answer रहेगा अच्छन तसरफ कमल ने जीतता है आप सबस्क्राइब लोग सोच में होगे कि IETTF का फूल फाम क्या होता है तो इसका full-form होता है International Table Tennis Federation ठीक है आप सब लोगे से नोट का लेजेगा चलिए नेट कोशन को चलते हैं नेट कोशन है राष्टी टी का करन डिवस कम मनाया जाता है बताए इस कोशन का राइट अंसर क्या होगा तो इसका राइट अंसर हेगा राष्टी टी का करन जो है तो रहेगा जैनिफर हॉलन पर प्रिक्षण किया गया है और इसका राइट अंसर हेगा नेट कोशन है हाले में संपन्य इंडियन सूपर लिग यानि कि आई एस अलवाल 2002 का किताब किसने जीता है तो इसका राइट अंसर क्या रहेगा एटी के ने जीता है ठीक है और इती के फूल पार क्या होता है एथिली 2WD टोटी घॉल यह जीटत थे ऐसने 20 भार чуть को हरा गुदनिब गुर्जी चाहतक है नेमिक सब्सक्राइक ने 80 के Band4 चलते हैं भारा सकार ने हालिमें किस देष से 16 z449 नेगयो LMG यानिके light machine gun खरीट के लिए समझोता किया है तो इसका right answer क्या रहेगा Israel के साथ समझोता किया है option number A इसका right answer रहेगा important question है आप सब्सक्राइब इसे note कर लेजेगा एक बार face repeat कर देते हैं भारा सरकार ने खाले में किस देश के साथ 16486 LMG यानिके light machine gun खरीट के लिए समझोता किया है तो इसका right answer क्या रहेगा Israel Days के साथ चलिए next question क्यों चलते हैं अंतराष्टी प्रसंदतर दिवस कम मनाया जाते हैं बताए इस question का right answer क्या होगा important question है एक जांपे काफे पर पूछा भी गया है इसका right answer रहेगा अंतराष्टी प्रसंदतर दिवस कम मनाया जाता है हमेशा 20 मार्च को मनाया जाता है option number 30 का right answer रहेगा next question है इस question पे पूछे गहा है कि अंतराष्टी प्रसंदतर दिवस कम मनाया जाता है तो इसका right answer क्या रहेगा अंतराष्टी प्रसन्तर दिवास तुब 20 मार्च को मनाये जाता है चलिए next question क्यों चलते हैं इस question पर पूशेगल है कि अंतराष्टी प्रसन्तर दिवास दिवाद 2020 की थीम क्या थी तो इसका right answer रहेगा अंतराष्टी प्रसन्तर दिवास 2020 की थीम थी हैपनिस फार आल टूगेदर यानि कि ऑप्स नमबर तेस का राइट आंसर हेगा चलिए नेट कोशिन क्यों चलते हैं विश्व जल डिवस 2020 की थीम क्या थी तो आप सब लोग सबसे पहले आप सब लोग ये बताएं कि विश्व जल डिवस कम मनाय जाता है यानि कि अनतरहएटी जल डिवस कम मनाय जाता है तो इसका राइट आनसर क्या रहेगा 22 नेट कोशिन क्यों चलते हैं 22 नेंद में से कौन शराज अपना इस्थापना डिवस मनाया है आपको बताना है कि 22 नेट का सबसक्त का इस्थापना डिवस होता है तो इसका right answer क्या रहेगा बिहार का इस्थापने दिवस होता है ओप्स नमबर B का right answer है Next question है हाली में ICC T20 Human World Cup 2020 का योजन कहां पे किया गया तो इसका right answer क्या रहेगा ICC T20 Human World Cup 2020 का योजन दो है तो आश्टियलिया पे किया गया ओप्स नमबर A इसका right answer है नेट कोशन है ICC T20 Human World Cup 2020 का खिताब इनमें से किस टीम ने जीता है तो इसका right answer क्या रहेगा आश्टियलिया ने जीता है किसी हराकी जीता है भारत को अड़ा के जीता है फानल में चकिन टीमों के मत दो हुआ था आश्टियलिया भारत के बीच में हुआ था तो आश्टियलिया इसका right answer रहेगा नेट कोशन है हाल ही में BBC ने किस खिलाड़ी को इंडियल स्पोर्ट Human of the Year अवार्ड से समानित किया है तो बताए इस कोशन का right answer क्या रहेगा तो इसका right answer रहेगा पीवे सिंधू को समानित किया गया है आश्टियलिया इसका right answer रहेगा चलिए नेट कोशन कोशन को चलते है केन सरकार ने 5 राजियों एवं केन सासे प्रदेश में लोग सभा और विधाओं सभा छेतों के सीमन रिधान हेतों एक परिसीमन आयोग गठित किया तो आपको बताना है कि इस आयोग का गठन सरकार किस अनुचियत के तहट करती है तो इसका right answer क्या रहेगा अनुचियत 82 के तहट परिसीमन का कारे करती है तो option number A इसका right answer रहेगा चलिए next question क्यों चलती है next question है राजजी टॉपी 2019 पीस का खिताब हाले में किसने जीता है तो इसका right answer क्या रहेगा राजजी टॉपी 2019 पीस का खिताब जोहत्यों सुराज टीम ने जीता है option number A इसका right answer है next question है RBI ने इन में से किसे ESPN का नया MD वा CEO निक्ट किया गया है दोस्तों यहाँ पे MDI है इसका मतलब managing director और यहाँ पे CEO है ने कि chairman किसे निक्ट किया है प्रसांत कुमार को निक्ट किया है option number D इसका right answer रहेगा next question है 19 में ACI खेलों का आयोजन 2020 में कहां पी किया जाएगा तो बताए इस question का right answer क्या होगा तो इसका right answer रहेगा 19 में ACI खेलों का आयोजन 2020 में होंग जोंग यानिकी चेंद पे किया जाएगा A. इसका right answer हेगा Net question है इस question पिंचेक है कि खिलारी वश्यम जफर का संबंध किस खिल से है तो बता है इस question का right answer क्या होगा इसका right answer रहेगा cricket से संबंध है option मिझे इसका right answer हा Net question है Corona Virus के दौरान चर्चा में चल रही पीपीए किट का पूरा नम है आपको बताना है कि पीपीए किट का पूरा नम क्या होता है तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा Personal Protected Equipment यानि कि आप्सन नमर एजका राइट आंसर हा नेट कोशन है इन मेंसे कौनसा क्रिकेटर 53-20 match खेलने वाला 200 का पहला क्रिकेटर बना है तो इसका राइट अंसर क्या रहेगा केरन पोलाड option number A इसका राइट अंसर रहेगा और यह किस टीम की ओर से खेलते हैं West Indies टीम की तरफ से खेलते हैं next question है इस question पर पूशेग है कि भारती थल से इना ने COVID-19 ने पटने हैं तो कौन सा अवियान शुरू किया है तो आप सभी लोग जानते होंगे कि operation नमस्ते अवियान शुरू किया है option number B इसका राइट अंसर हा next question है हालनी में BCG का टीकर सुर्खियों में रहा यह टीकर किस विमारी के रोक ठाम के लिए प्योग किया जाता है तो आप सभी लोग जानते होंगे कि BCG का टीकर जो है तो टीवी रोक के रोक ठाम के लिए किया जाता है option number D इसका राइट अंसर हा next question है इस question पर पूछा है कि BCG की टीकर का पूरा नाम क्या है तो option number यानि की बैसलर्स क्लेमेट गुरीन यानि की option number A इसका राइट अंसर हेगा important question है कई एक्जाम पर पूछा भी गया है आप सलुकिसे नोट कर लिजेगा चलिए next question पर चलते है PranaireANT पूरुषकार की खेट के लिए दी आजाता है तो बताये इस question का राइट अंसर क्या होगा तो इसका राइट अंसर हैगा PranaireANT पूरुषकार जो हैटतो वास्तूकला की खेट में दी आजाता है option number A इसका राइट अंसर हैगा को मिट करते हूं दोस्तों यह वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी यदि यह वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक करें ताकि मुझे मुझे मोटिवेशन बिल सके और मैं आपके लिए ऐसी वीडियो प्रोवाइड कर सकूं यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें शाथ यसान पैल आइकन को जरूर प्रिस करें ताकि जब भी मैं इस वीडियो आप लोट करें तो उसका नोटिपिकेस नाप तक सबसे पहले पहुँच सके हैं दोस्तों यह वीडियो मनें आपके प् करा सकते हैं दोस्तों यदि आपको इस वीडियो का पीडिया प्राप्त करना है तो आप हमारे टेलेग्राम ग्रूप से जोईन हो सकते हैं फेस्टांग्राम ग्रूप से जोईन हो सकते हैं या फिर एमेल में हमें मैसेज कर सकते हैं दोस्तों हमारे यह वीडियो आपको कैसी लगे प्लीज कॉमेंट वाक्स में बताएं इस वीडियो का अपने दोस्तों के सांद जादा से जादा से शेयर करें ताकि उनके प्रेपरिशन भी अच्छी हो सके मिलते हैं नेस्ट वेडियो पे तब तक के लिए थेंक यू